तो पैसा पैसा पैसा, कुल मिला के जितने भी प्रोफेशंस को हम पिक करते हैं, ज्यादातर मैक्सिमम टाइम्स हमारा जो एक सोल मोटो होता है वो ये होता है यार कि पैसे कितने मिलने वाले। तो पर्टिकुलर स्ट्रीम के अंदर कितने पैकेजेस और प्लेसमेंट्स मिलते हैं, ये बहुत ज्यादा डिफाइनिंग फैक्टर होता है किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रीम को पिक करने के लिए। और इसी के रहते आज मैं शाहनवाज राइन आप सभी के लिए लेकर आया हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट सेशन, जिसका नाम है टॉप 10 NLUs के कंप्लीट पैकेजेस एंड प्लेसमेंट्स क्या होते हैं। So very good evening to all of you, Adesh, Mohammad Shafi और याशिका और मोहित एंड ऑल, जितने भी सारे बच्चे मुझे लाइव देख रहे हैं वो सभी लोग इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैं आपको ब-, आपको पता चल जाएगा कि India के जो टॉप 10 NLUs हैं, how much packages they are offering right, right now, what are the average packages of all those NLUs जिनको हम top 10 NLUs बोलते हैं। साथ ही साथ ये भी पता चल जाएगा कि इन कॉलेजेस के अंदर टॉप रिक्रूटर फर्म्स कौन-कौन सी हैं। So it is going to be a long video of around 30 minutes from here. So I need your complete concentration in the whole video. So welcome to LegalEdge. चलिए शुरू करते हैं। So to start with, the first thing is कि अगर इन कॉलेजेस में जाना है तो भाई CLAT की तैयारी भी तो करनी पड़ेगी, और CLAT की तैयारी करवाने के लिए हम that is LegalEdge लेकर आ रहा है हमारा next all India scholarship and admission test, which is going to happen on sixth of March. Yes, sixth of March को ये पेपर होने वाला है, जिसके थ्रू आपको एडमिशंस मिलने वाले हैं हमारे फैंटास्टिक न्यू अपकमिंग बैचेस में। So if you are preparing for CLAT 2022, you can opt for our Cla-, uh, Crash Plus batches, जो कि हमारे सारे हाइब्रिड सेंटर्स में भी ओपन हो रहे हैं, और साथ ही साथ आप ऑनलाइन बैचेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर if you are preparing for CLAT 2023 और 2024, so you can join our platinum and gold batches, जो कि शुरू हो रहे हैं सेवेंथ ऑफ मार्च से। सो अगर इन NLUs में जिनके बड़े-बड़े पैकेजेस के बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, इनमें अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं, जाना चाहते हैं, इनका पार्ट बनना चाहते हैं, तो please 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 all India scholarship test को लिखना ना भूलें और इन बैचेस को ज्वाइन करना ना भूलें। ज्यादा डिस्क्रिप्शंस के लिए, ज्यादा डिटेल्स के लिए you can go into the description box, click on the links given below.
तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से चालू करते हैं हमारे पहले NLU के साथ। ऑलमोस्ट सारे लॉ एस्पिरेंट, सारे CLAT एस्पिरेंट इस नाम को बहुत अच्छे से जानते हैं, that is NLSIU। Full form आपके लिए मैंने लिखा हुआ है, प्लीज यहां से नोट्स बनाते हुए चलना। और जितने बच्चे लाइव हैं, जिनको वीडियो पसंद आ रहा है, जिनके लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे है स्टोर्ड, वो जल्दी से लाइक करके अपनी अटेंडेंस मार्क कर दे। The college was started in the year 1986, one of the oldest college, oldest NLU in the country. 1986 में शुरू हुआ है। थोड़ी सी बेसिक डिटेल्स पहले जानेंगे, फिर I will be jumping on to the average placements and packages as well. So you can see 5 years integrated program ये लोग देते हैं, जिसका नाम है BALLB। आप लोगों को पता है BALLB क्या होता है, 5 years integrated program होता है। अगर आप इस पर्टिकुलर कोर्स के बारे में और इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, so that I can make a separate video covering everything about NLSIU Bangalore. और ज्यादा डेप्थ में रिसर्च करके डिटेल्स लेकर आऊंगा आप सभी के पास, सो प्लीज कमेंट में बताइएगा। सो यहाँ पे इंटेक है 180 students का फॉर द अपकमिंग ईयर, जो नेक्स्ट उनका batch आने वाला है 22-23 के लिए। 180 सीट्स जो है वो आपके लिए ओपन है। साथ ही साथ बहुत ही recently they have came up with a new course, the 3 years LLB course as well, जिसका पहला batch आ रहा है 2022-2023 सेशन का। मतलब this is going to be their first 3 years LLB batch. So जो बच्चे NLSIU का ड्रीम करते थे but they were not able to join this college क्योंकि उनका CLAT उस टाइम उतना अच्छा नहीं गया and they have opted for a regular graduation, they also have another golden opportunity इस कॉलेज को ज्वाइन करने की। इसका जो सीट इंटेक रखा गया है वो 60 सीट्स का रखा गया है। So if you are doing a regular graduation you can opt for the 3 years LLB as well. Jumping on to the packages and recruiters. तो पहले जल्दी से बात कर लेते हैं टॉप रिक्रूटर्स की। सो टॉप रिक्रूटर्स कौन है जो इन कॉलेजेस में, इस पर्टिकुलर कॉलेज में साल दर साल आते रहे हैं और बहुत अच्छा पैकेज ऑफर करते रहे हैं। So after lots of research, मैं बार बार ये डिस्क्लेमर देना नहीं भूलता हूं, इस बार भी नहीं दूंगा कि ये मेरा रिसर्च है, मेरी टीम का रिसर्च है, स्टूडेंट सक्सेस टीम का रिसर्च है, उसके बाद हम ये डेटा लेकर आते हैं। फिर भी, फिर भी, फिर भी प्लीज मेक श्योर कि आप इनकी वेबसाइट्स पे एक बार खुद भी जाएं और चीजों को डेफिनेटली वेरीफाई करें। So talking about the top recruiters, these are the firms AZB and Partners, one of the biggest name in the law fraternity, Cyril Amarchand Mangaldas जिसे हम कैन के नाम से भी जानते हैं, खेतान एंड को, ट्राई लीगल, फैन जिसे हम, अ, शार्दुल अमरचंद मंगलदास के नाम से जानते हैं, L and L Partners and Argus Partners. ये सारे जो रिक्रूटर्स हैं ये इनके टॉप रिक्रूटर्स हैं, मतलब ये जो फर्म्स है ये बहुत अच्छा पैकेज यहाँ पर ऑफर करती हैं और इनका नॉर्मल एवरेज पैकेज इतने सारे सालों का एक एवरेज हमने निकाला वो गया है 15 से 18 लाख रुपए per annum. That's a huge value and that is why this college stands in the top chart. इस चार्ट की पहली लिस्ट पे ये स्टैंड करता है। Moving on to the next college, that is the Nalsar Hyderabad, the second rank NLU in the country.
जिसको हम National Academy of Legal Study and Research University of Law Hyderabad के नाम से जानते हैं। हैदराबाद में सिचुएटेड है। The college was started in the year 1998, again one of the oldest colleges in the country और rather the oldest NLU in the country. इनके भी कोर्सेज के ऊपर हम बात करते हैं तो यहाँ पर वो थ्री इयर्स एलएलबी वाला प्रोग्राम अभी नहीं आया है। यहाँ पर इस साल आप लोगों के पास चांस है you can enter into the five years integrated program जो कि B A L L B honours है। मोस्ट ऑफ द एनएलयूज जो कि जाने जाते हैं वो सिर्फ अपने बी ए एल एल बी के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि बी ए एल एल बी अकेला ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आपको ज्यादा, अ, लॉ रिलेटेड पढ़ाई करने को मिल जाती है। लॉ का इंटीग्रेशन उसमें बहुत अच्छा हो जाता है। The statement would be, uh, incorrect. B B L L B भी होता है डेफिनेटली, बट, बट, बट जितने भी five years integrated law programmes हैं उनमें हम बी एल एल बी को ज्यादा बेटर कंसिडर करते हैं। क्यों करते हैं बिल्कुल आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर। यहाँ पे सीट इंटेक जो रखा गया है वो 132 सीट्स हैं, बाकी सारे बाइफर्केशन आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे। So if you want to have another video exclusively on this particular college, do write in the comment section. I will make a video on this college also, जहां पे मैं पूरा हॉस्टल, पूरे प्लेसमेंट्स, पूरा कैंपस कवर करने की कोशिश करूंगा of the NALSAR Hyderabad. Top recruiters में बहुत सारे नाम आपको रिपीट, रिपीट होते हुए दिखेंगे मैक्सिमम, uh, टॉप 5 एनएलयूज में, क्योंकि ये जो टॉप लॉ फर्म्स हैं ये ऑलमोस्ट टॉप 5 एनएलयूज में जाते ही जाते हैं, जिनमें से कुछ नाम है J Sagar associates, tri legal, Khaitan and co, the CAM, AZB, Shardul Amarchand Mangaldas, Talwar Thakur and associates, Wadia Gandhi and company, ICICI bank. और इस कॉलेज का एवरेज पैकेज जाता है 14 to 17 lakh rupees, again which is very huge amount. अगर आपको ये लॉन्च पैड की तरह मिल रहा है और इतने बड़े-बड़े पार्टनर्स के साथ मिल रहा है, so that's a very golden, very good and a golden opportunity to go for. So please अगर आप CLAT एस्पिरेंट हैं सो ये आपकी लिस्ट में Rank 2 पे फॉर श्योर होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे हैं जो यहाँ पे कमेंट्स कर रहे हैं, बट फिलहाल मैं उन कमेंट्स का आंसर नहीं देना चाहता क्योंकि मेरे पास बहुत सारा इंपॉर्टेंट डेटा है। तो जो बच्चे मुझे लाइव देख रहे हैं उनके लिए डेटा मुझे शेयर करना बहुत जरूरी है। Please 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 comment section की जगह थोड़ा सा वीडियो पे ध्यान दें और ध्यान से नोट करते जाइए पूरे डेटा को। Rank 3 पे मैंने मार्क किया है NLU Delhi. Now there are many website जो NLU दिल्ली को सेकंड Rank पे रखते हैं, कुछ वेबसाइट उसे फोर्थ Rank पे रखते हैं, बट मैंने सोचा कि क्यों ना हम इसे ग्राउंड ब्रेकिंग या बैलेंस आउट कर दें, तो ये थर्ड Rank पे स्टैंड करता है मेरे हिसाब से, हमारे रिसर्च के हिसाब से NLU दिल्ली, अ, जिसका अलग से पेपर होता आया है। 2008 में ये कॉलेज स्टार्ट हुआ। यहां पर भी आपको 5 इयर्स इंटीग्रेटेड प्रोग्राम ही मिलता है, that is B L L B honours, जो कि मैं आपको बार बार बता रहा हूं, अ, one of the best course. और NLU दिल्ली डेफिनेटली आपकी लिस्ट में होना ही चाहिए, बट इसके लिए आपको लिखना है all India, uh, law entrance test, that is IELTS, जो CLAT के अलावा होता है। और इस कॉलेज के अगर हम सीट इंटेक की बात करते हैं तो 110 प्लस 10, that is मोटा मोटा यहां पर एक सौ, एक सौ बीस सीट्स का इंटेक होता है। Going on to the packages, क्यों है ये Rank 3 पे? क्योंकि इतने बड़े-बड़े नाम हैं।
रिक्रूटर्स की अगर हम बात करें, so you have Trilegal, Steel Authority of India, a PSU, Khaitan and Co, Cyril Amarchand, Shardul Amarchand, Talwar Thakur and Associates, ICICI Bank and international law firms also like Herbert Smith Freehills. Yes, international law firms भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट करने आती हैं, which is again a very good thing. ये बताता है कि कॉलेज की वर्सेट, कॉलेज कितना वर्सेटाइल है, कॉलेज कितना, अ, ब्रांड वैल्यू कैरी करता है कि इंटरनेशनल लॉ फर्म्स को भी कॉल कर पाता है प्लेसमेंट के लिए। अगर हम एवरेज पैकेजेस की बात करते हैं तो 12 से 15 लाख रुपए मोटा-मोटा एक पैकेज यहां पर आपको देखने को मिलता है। मतलब ऑन एन एवरेज इस बैंडविड्थ के अंदर पैकेजेस मिल जाते हैं। कंडीशंस अप्लाइड, आपको इंटरव्यू में बहुत अच्छे से क्लियर करना होगा, आपको कॉलेज लाइफ में अपने ग्रेड्स मेंटेन करने होंगे और आपको एक अच्छे स्टूडेंट की तरह उस कॉलेज लाइफ को कंप्लीट करना होगा। तो भैया सबको नहीं मिलते हैं, मैं ये जो बता रहा हूं ना ये एवरेज पैकेजेस हैं, तो ये दिमाग में मिथ ना बना ले कि अगर हम कॉलेज में चले गए तो हमें इतना पैसा तो मिलने वाला है। प्लीज इस वीडियो का ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि हमें इतना पैसा मिल ही जाएगा। इसके, इसका मतलब ये है, ये चांसेस आपके लिए है कि आप इतना पैसा कमा सकते हैं, बट आपको वो कॉलेज के पूरे हर्डल्स को, पूरे, अ, जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट तो करना पड़ेगा। Talking on to the fourth rank college, that is West Bengal National University of Juridical Sciences, NUJS के नाम से फेमस है। College was started in the year 1999। अच्छा, दिल्ली से नीचे क्यों रखा है, कुछ बच्चे पूछ सकते हैं, बिल्कुल पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में जाके। बट हाँ, यहाँ पे आपको कोर्सेज मिलते हैं बीए और बीएससी एलएलबी दोनों ही मिल रहा है आपको। बीएलएलबी भी मिल रहा है या बीएससी, बीएससी एलएलबी भी ऑफर किया जा रहा है। As I said there are many NLUs जो बीएलएलबी के अलावा भी कोर्सेज ऑफर करते हैं। सीट इंटेक की बात करते हैं तो 132 स्टूडेंट्स को ये लोग इंटेक लेते हैं every year in the in their 5 years integrated law program. And if we go on to the packages and the top recruiters, यहाँ पे श्याम मंडल जो है वो बहुत सारे कमेंट्स लिखते जा रहे हैं, but let's ignore all the comments and the chat window. अभी फिलहाल हमें आप सभी को ये सारा डेटा देना बहुत जरूरी है। तो अगर आप क्लैट लिखने वाले हैं या आप लॉ एज अ करियर देख रहे हैं, सोच रहे हैं, माइंड में है, प्लीज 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 इस पूरी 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 वीडियो को एंड तक देखना है और नोट्स बनाते हुए चलना है। और अगर कंफ्यूजन और डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में डालते हुए चलना है, so that I will come back to the comments and I will reply you via videos और बाय द कमेंट सेक्शन। चलिए, टॉप रिक्रूटर्स, अगेन कुछ नाम बहुत common, as I said top 5 में आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। Bharucha and partners, Trilegal, CAM, L and L partners, ICICI, GAIL, ITC, Tata AIG. These are the big names जो कि रिक्रूट करने जाते हैं बंगाल में। और इनका एवरेज प्लेसमेंट्स की अगर हम बात करते हैं तो 12 से 14 लाख रुपए ऑन एन एवरेज ये कॉलेज आपको पैकेज दिलवा देता है। मतलब कॉलेज डिजर्व करता है इतना पैकेज तो आपको नॉर्मली प्रोवाइड करवा दिया जाता है। कंडीशंस अप्लाइड, आपको वो सारा रिक्रूटमेंट प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा। बार बार ये चीज बोलूंगा ताकि आपको ये मिथ ना हो जाए कि भाई इतना पैसा तो मिलने ही वाला है।
चलिए हमारे प्यारे भोपाल के कॉलेज के ऊपर आ जाते हैं, जहां से मैं अभी आपसे बात कर रहा हूं, from the city of lakes, हमारा भोपाल। सो यहाँ का जो कॉलेज है इसको मैंने फिफ्थ Rank पे रखा है क्योंकि ये डिजर्व करता है और ये टॉप फाइव में डेफिनेटली काउंट किया जाता है। और अगर मैं दिल्ली को साइड कर दूं तो बिल्कुल टॉप फोर में काउंट किया जाता है। सो अगर हम भोपाल की बात करते हैं, which was established in the year 1997, Bengal से पहले हुआ था, और यहां पर आपको मिलता है B A L L B honours programme and the number of seats they are taking is 120 students for any academic year. तो the next year जो अपकमिंग एडमिशन है CLAT 2022 के बाद जो होने वाले हैं उसमें 120 सीट्स का इनटेक लिया जाएगा। कोटा वगैरह बिल्कुल अवेलेबल है। For that you need to consider to the website, और you want a video, do let us know, will make a complete video covering the whole NLU Bhopal for you exclusively. अगर हम बात करते हैं टॉप रिक्रूटर्स की, तो एज I said मैं बार बार यही बोल रहा हूं, टॉप फाइव में आपको कुछ नाम बार बार देखने को मिलेंगे क्योंकि ये टॉप, टॉप वन लेवल के या टीयर वन टाइप के रिक्रूटर्स हैं और ये अच्छे एनएलयूज में डेफिनेटली जाते हैं, जिनमें से कुछ नाम है A Z B, J Sagars and associate, Lakshmi Kumaran and Sridharan, Vash and associates, Wadia Gandhi and co, Trilegal, Vedanta, Wipro, Bharat Petroleum Corporation Limited. And if you talk about the average placements और Packages, वो आपको देखने को मिल सकते हैं 10 टू 14 लाख रुपीस पर एनम। किसी बच्चों को अगर ये लग रहा है कि ये पर मंथ मिलने वाला है तो नहीं, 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 ऐसा नहीं होने वाला है। पर एनम लिखा है, साल भर का पैकेज है। You have to divide it by 12, थोड़ा सा टीडीएस कटेगा, थोड़े से टैक्सेस कटेंगे, तो पूरा पूरा पैसा जेब में नहीं आता है, गवर्नमेंट को पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे ख्वाब ना सजाएं कि इतना पैसा सीधे आपके बैंक अकाउंट में आने वाला है, डिडक्शंस होते हैं। आगे चलते हैं, तो हमारा जो नेक्स्ट कॉलेज है वो है Jodhpur, which was started in 1999। बहुत अच्छा इंफ्रा, बहुत प्यारी सिटी, बहुत अच्छा खाना। डेफिनेटली जोधपुर को एक बार सर्च करें, अभी गया था तो मजा आया था, ठीक है। तो प्लीज जाइए जोधपुर, विजिट करिए कॉलेज। अगर हम कोर्सेज की बात करते हैं तो यहां पर आपको मिलता है 5 इयर्स इंटीग्रेटेड BA LLB और 5 years integrated BBA LLB as well. So it is up to you, आपको इसे भी कोर्स को ऑप्ट कर सकते हैं। डेफिनेटली BA LLB का कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाएगा क्योंकि फ्लैगशिप कोर्स है। और अगर यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ सीट्स की बात करते हैं तो यहां पर आपको 104 प्लस 16, मोटा मोटा 120 सीट्स का इनटेक देखने को मिलता है, चाहे वो BA LLB हो चाहे वो BBA LLB हो। If you want to have a proper video on this particular college, जहां पर आप चाहते हैं मैं सिर्फ और सिर्फ जोधपुर की बात करूं, प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं देखूंगा depending on the number of comments कितने बच्चे किस कॉलेज पे वीडियो चाहते हैं। I will come up with a video on that particular college exclusively for you प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है। टॉप रिक्रूटर्स की एक बात करते हैं तो फिर से वही बहुत सारे नाम, अब तो नाम याद हो गए होंगे। सो कैम है हमारे पास, AZB है, देसाई एंड देवानजी है, खेतान एंड को है, एल एंड एल पार्टनर्स है, ट्राई लीगल है, आईसीआईसीआई बैंक है। अच्छा, बाकी बैंक क्यों नहीं आते? क्योंकि बाकी बैंक की जो सिलेक्शन के प्रोसेस है वो थोड़े से अलग है। आईसीआईसीआई जो बैंक है वो डायरेक्ट रिक्रूट करने जाता है, बट अगर आप एचडीएफसी की बात करते हैं, एसबीआई की बात करते हैं, तो they have their own entrance examination for their legal officer. उसके बारे में भी अगर आप वीडियो चाहते हैं बिल्कुल बताइए, will come up with the video as well. Average packages यहां पर आपको 10 से 12 लाख रुपए में मिल जाते हैं। अभी तक तो ये पैकेजेस चल रहे हैं, थोड़ा सा कोविड का इंपैक्ट आया है, ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस पे आया 2020 और 2021 में। So it's not about the legal fraternity, बाकी सारे कॉलेजेस में भी आए। इसलिए मैंने यहाँ पे जो पैकेजेस लिखे हैं वो ओवरऑल कॉलेज की हिस्ट्री के हिसाब से कुछ 5-6 साल के बेसिस में निकालकर यहाँ पे रखे हुए हैं। ये एवरेज प्लेसमेंट हैं, ये टॉप या बॉटम नहीं है, एवरेज है, ठीक है। Coming on to our seventh college, that is the Gujarat National Law University. Gandhinagar में कॉलेज है, 2003 में एस्टैब्लिश किया गया था। और अगर हम इस कॉलेज की कोर्सेज की बात करते हैं तो यहां पर भी आपको 5 years integrated BA, BCom, BBA, BSc, BSW, LLB, इतने सारे इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स में एडमिशंस मिलते हैं। बहुत अच्छी बात है, मतलब बीए का ऑप्शन है आपके पास, बीकॉम का भी ऑप्शन है, बीबीए एलएलबी का भी ऑप्शन है, साइंस वालों के पास तो बीएससी का भी ऑप्शन है, BSW is bachelor in social work, तो इसका भी ह्यूमैनिटीज के बच्चों के लिए, कॉमर्स के बच्चों के लिए, साइंस के बच्चों के लिए ये ऑप्शन ओपन है। कॉलेज बहुत फैंटास्टिक है। अगर नंबर ऑफ सीट्स की बात करते हैं तो यहां पर मोटा मोटा आपको दो सौ सात, टू हंड्रेड नाइन सीट्स का टोटल इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स में ये एडमिशन लेते हैं। कैसी लग रही है वीडियो, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और ये कंटेंट आपको कुछ हेल्प कर रहा है नहीं कर रहा है, प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ताकि पता तो चले कि इतना सारा रिसर्च करके जब आपके लिए लाया जाता है तो आपको ये रिसर्च पसंद भी आता है कि नहीं आता है। क्या आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियोस और हो, प्लीज बताइएगा कमेंट सेक्शन में। चलिए टॉप रिक्रूटर्स की बात करते हैं तो as I am again and again saying, ये नाम याद कर लो भाई, हो सकता है कि आप इन्हीं कंपनीज के साथ काम कर रहे हो, और प्लीज इनके बारे में भी जरूर से गूगल करिए। सो कैम है, सैम है, एजेडबी है, खेतान एंड को है, ट्राई लीगल है, इंडस लॉ है एंड जे सागर एसोसिएट्स है। इस पर्टिकुलर कॉलेज का भी पैकेज आपको 10 से 12 लाख रुपए पर एनम देखने को मिलता है। ठीक है, चलते हैं हमारे आखिरी के 3 कॉलेजेस के पास, बट थोड़ा सा ब्रेक तो बनता है। चलिए, thank you so much. Adesh ने मुझे बोला है अच्छा अच्छा सा कुछ, और प्रथमेश ने भी बोला है। Thank you for your appreciation, love and support. चलिए आगे चलते हैं, ब्रेक आप भी ले सकते हैं। तो क्या है, थोड़ा सा प्यास लग गई थी और Moving on to our last three colleges, not the last three और the bottom three है तो हमारे पास 23 NLUs। अगर किसी को नहीं पता है तो प्लीज कान खोल के सुनो, India में 23 नेशनल लॉ स्कूल्स हैं। मैं इस वीडियो में टॉप 10 इसलिए कवर कर रहा हूं क्योंकि हम चाहते हैं कि आप बेस्ट कॉलेजेस में जाएं और बेस्ट कॉलेज में जाने के लिए बेस्ट प्रिपरेशंस लगती हैं, बेस्ट रिसर्च लगता है। तो रिसर्च का पार्ट जो है वो LegalEdge आपके लिए करके बैठा है, आपको मेहनत करनी है और इन कॉलेजेस में जाके बैठना है और अगले साल हमें अच्छे अच्छे कमेंट्स करके बताना है कि आप उन कॉलेजेस में जाके कैसा फील कर रहे हैं। चलिए, होप सो। तो हमारा जो Rank 8 कॉलेज है वो है doctor Ram Manohar Lohia National Law University Lucknow. Establish हुआ था in the year 2005। Again one of the, not one of the oldest, 2005 में आया है, बट इतना भी नया नहीं है, थोड़ा बहुत तो पुराना हो चुका है। इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स की अगर हम बात करते हैं तो बी ए एल एल बी इनका फ्लैगशिप कोर्स है जिसमें आपको एडमिशन मिल सकता है। एंड अभी they are taking 160 plus 16, तो 16 को अलग कर दें तो 160 बच्चों को यहां पर हर साल एडमिशन मिलता ही मिलता है, डायरेक्ट एडमिशन मिलता है based on your CLAT score and ranking. और अगर आप इस कॉलेज में जाते हैं तो पैसा कितना मिलने वाला है, कितना कमाने को मिलेगा, कौन-कौन से लोग आएंगे, तो चलिए इस पे बात करते हैं। टॉप रिक्रूटर्स जो हैं वो है यहाँ पे Clarus Law Associates, Trilegal, Wadia company, A Z B Partners, DMD Advocates, Deloitte LLP, Amazon भी आता है, आदित्य बिरला ग्रुप भी आता है। और यहाँ पर आपको एवरेज पैकेजेस देखने को मिलते हैं 10 to 14 lakh rupees. I again repeat कि ये जो पैकेजेस एंड प्लेसमेंट्स हैं ये एवरेज हैं और ये कुछ सालों के एवरेज आउट करके बहुत सारी वेबसाइट्स पे जाकर बार-बार डेटा को वेरीफाई करके निकाला गया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो अगर आपको ये डेटा अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है और आप मोटिवेट हो रहे हैं इन कॉलेज में जाने के लिए, तो please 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 comment section में जरूर बताइए, ठीक है। चलिए, द नाइन्थ Rank कॉलेज जो है वो है हमारा Patiala, Rajiv Gandhi National Law University Patiala. और यहां पर भी आपको बी ए एल एल बी ही देखने को मिलता है, which is the flagship course, and the number of seats which we have is 180 seats. काफी सालों से ये कॉलेज अपने आप को पुश करता जा रहा है। पहले ये कॉलेज बहुत पीछे था, टॉप 15 में आता था, पर धीरे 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 कॉलेज ने अपने आप को, अ, ग्रो किया, कॉलेज ने कल्चर को इंप्रूव किया, कॉलेज ने एकेडमिक्स पे काफी काम किया, and now they have made into the top 10 NLUs। और धीरे धीरे ये लिस्ट ऑटोमेटिकली चेंज होगी, आज से 2 से 3 साल बाद हो सकता है टॉप 10 में कुछ और नए नाम देखने को मिले। तो टॉप रिक्रूटर्स की बात करते हैं तो ये है हमारे टॉप रिक्रूटर्स इस पर्टिकुलर NLU के लिए। और अगर हम एवरेज प्लेसमेंट्स की बात करते हैं तो वो जाता है 10 टू 11 लाख रुपीस। ये पैकेजेस एंड प्लेसमेंट्स मैं आपको बता रहा हूं NLU Patiala के। And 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 the final one in the list is my favourite Hidayatullah National Law University Raipur, established in 2003। Program आपको मिल रहा है 5 इयर्स इंटीग्रेटेड BA LLB का।
हमारी प्यारी सी सिटी रायपुर जाइए और इस कॉलेज को जरूर एक्सप्लोर करिए। गूगल पे जाके इस कॉलेज के कैंपसेस को देखिए। कॉलेज काफी मेहनत कर रहा है, पहले टॉप 15 में था, धीरे धीरे ये कॉलेज इंप्रूव हुआ और आगे आया, और अभी तो कुछ वेबसाइट्स इसे टॉप 6, टॉप 7 में भी काउंट करती हैं। बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा मैंने मुंबई की बात नहीं की है, तो मैंने मुंबई की बात इसलिए नहीं की है क्योंकि मुंबई थोड़ा रीसेंट NLU है, उनका अभी हाल ही में एक, अ, बैच निकला है। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि मुंबई, अ, का कॉलेज जो है वो टॉप 10 में आना चाहिए क्योंकि सिटी मुंबई है डेफिनेटली, बट क्योंकि कॉलेज की हिस्ट्री अभी उतनी नहीं है, उतना रेपुटेशन वो बिल्ड नहीं कर पाए हैं। हो सकता है आज से 3 से 4 साल बाद डाउन द लाइन जब आप उस बैच में हो, तब हम जब ये वीडियो कर रहे हैं तो आपका कॉलेज टॉप 10 में आ चुका होगा। तो यहाँ की सीट्स की अगर हम बात करते हैं, रायपुर में आपको मिलता है 85 plus 10 plus 7 that is 102 seats का ये लोग इनटेक लेते हैं। और अगर हम NLU रायपुर के टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो यहाँ पर भी आपको वो सारे नाम देखने को मिल जाते हैं जो ऑलमोस्ट सारे बड़े NLUs में जाते हैं। और पैकेजेस की बात करते हैं तो 6 to 8 lakh rupees on an average आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो भाई ये थी टॉप 10 NLUs की कहानी। आई होप आपको पसंद आया होगा ये डेटा, ये पूरी वीडियो। अगर पसंद आया हो तो इतनी सारी मेहनत जो LegalEdge आपके लिए करता है उसके लिए एक लाइक तो बनता है। और अगर ये वीडियो आपको इंपॉर्टेंट लगता है and you think that you should share the content of this video with your friends, please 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 share करना ना भूले। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब और वो जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूले। इसके अलावा आप लोग जितने प्लेटफॉर्म्स पे हैं वहां वहां पर हम लोग भी अवेलेबल हैं, तो हमें सारे प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो कर सकते हैं। We are on Telegram, Insta, Facebook as well as Quora to help you all about law as a career. और अगर आप हमसे डायरेक्टली जुड़ना चाहते हैं तो आप ये नंबर पर डायल कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हम प्राइवेट law schools के ऊपर भी ये वीडियो बनाएं, टॉप 10 प्राइवेट law schools के पैकेजेस भी लेकर आए, तो उसके लिए एक हेल्प लगेगी। आपको कमेंट सेक्शन में बताना पड़ेगा कि आपको वो वीडियो चाहिए है, तभी मैं इतना सारा रिसर्च करूंगा, वरना नहीं। ठीक है, चलो, so I hope you enjoyed the whole session. Thank you so much for giving your valuable time. Bye bye, take care, good night.